फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं चिकन चिली। देखिए कितनी अच्छी दिख रही है और एक ख़ास तरीके से बनाएंगे तो आपकी चिकन चिल्ली बिल्कुल लाजवाब रेस्टोरेंट स्टाइल से बनके तैयार होगी। देखिए कितनी लाजवाब दिख रही है ये डिश। तो चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने 300 ग्राम के करीब चिकन ले लिया है बोनलेस। अब हम इसको तीन से चार बार वॉश करके एक बाउल में डाल देंगे। अब हम इसमें मिक्स करेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार रखिए, एक चौथाई छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और एक चम्मच हम डालेंगे इसमें मैदा। बस इतना ही काफ़ी है। कॉर्नफ्लोर आप थोड़ा सा आधा चम्मच और डाल दीजिए। अब हम डालेंगे इसमें चार से पाँच चम्मच डालेंगे हम इसमें विनेगर। विनेगर डालने के बाद अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरीके से हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये इस प्रकार से हमारा अच्छे से चिकन मिक्स हो चुका है। परफेक्ट तरीके से हमें इसे मिक्स करना है। ये देखिए फ्रेंड, ये कुछ इस तरीके से नज़र आएगा जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा। फ्रेंड्स, मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालना भूल गई थी, तो आप एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और एक बार इसको और अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अदरक लहसुन का पेस्ट लाजवाब टेस्ट लेकर आएगा। बस हमें इसमें और कोई मसाले ऐड नहीं करने हैं। अब हम इसको मिक्स करके कम से कम भी फ्रेंड आधे घंटे के लिए हम इसको रेस्ट करने देंगे। तब तक हम अपनी वेजिटेबल्स तैयार कर लेते हैं। ये मैंने शिमला मिर्च कट कर लिया, इसकी जो अंदर का बीज होता है वो निकाल लीजिए और इस तरीके से आप इसको कट कर लीजिए। और प्याज को भी हम इस तरीके से इसके क्यूब्स निकाल लेंगे। और अब मैंने ये काट ली है हरी मिर्च। इस प्रकार से आप किसी भी डिज़ाइन में कट कर सकती हैं हरी मिर्च को। और लहसुन ले लिया है मैंने ढेर सारा, उसको बारीक कट कर लिया है। और अदरक को भी मैंने कद्दूकस कर लिया और धनिया पत्ता कट कर लिया है बारीक। अब हम एक बाउल लेंगे, उसमें डालेंगे पानी। आधा ग्लास पानी बहुत है फ्रेंड्स। और अब हम डालेंगे उसमें सोया सॉस। सोया सॉस हमें ढेर सारा डालना है, जिससे जो है हमारा स्वाद बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल से बन के तैयार हो चिकन चिल्ली का। तो मैंने इसमें दो चम्मच सोया सॉस और एक चम्मच हम डालेंगे इसमें चिली सॉस। ये तो बहुत ज़रूरी है फ्रेंड चटपटा बनाने के लिए। और अब हम डालेंगे इसमें टमाटो सॉस, वो भी चिली टमाटो सॉस। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा फ्रेंड, और जो हमारा चिकन चिली बनेगा बहुत ही लाजवाब। अब इसमें एक चम्मच या दो चम्मच आप इसमें कॉर्नफ्लोर डाल दीजिए। जितनी क्वांटिटी में आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से इसमें आप एक या दो चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड कर। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद फ्रेंड हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच सिरका या विनेगर, आप कुछ भी बोल सकते हैं, वाइट सिरका भी बोलते हैं और विनेगर भी बोलते हैं। उसको अब हम घोल को रख देते हैं एक तरफ। और ये देखिए हमारा चिकन लगभग तीस मिनट के करीब रेस्ट कर चुका है। आप टूथपिक की मदद से बिल्कुल इसको चेक कर सकती हैं, बिल्कुल परफेक्ट। अब हम गैस को ऑन करेंगे, रखेंगे कढ़ाई। तेल को आप इस तरीके से चेक कर सकती हैं। टूथपिक को डालेंगे ना तो इस तरीके से बबल्स आएंगे, तो मतलब तेल हमारा परफेक्ट गर्म हो चुका है। ना ज़्यादा हाई गर्म करना, ना ज़्यादा लो। और अब हम एक एक पीस को डालेंगे और अच्छे से फ्राई करेंगे। इस तरीके से हम सारे पीसेस को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, और ये बहुत ही टेस्टी लाजवाब चिकन चिल्ली आपका बनके तैयार होगा। फ्राई करने में फ्रेंड हमें गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है, ताकि जो है चिकन हमारा अंदर और बाहर दोनों अच्छे से पक जाए और बाहर भी अच्छा सा इसका देखिए इस तरीके से कलर आ जाए और अंदर से चिकन जो है हमारा पक जाए। अब हम इसको इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। लगभग फ्राई हो चुका है फ्रेंड। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल कर रख देते हैं। एक प्लेट में रखने के बाद फ्रेंड बाकी जो हमारा सेकंड बैच है इसी तरीके से हम उसको भी फ्राई कर लेंगे। सेम प्रोसीजर होगा फ्रेंड। और हम इसको भी सारे पीसेस को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और मैंने पीसेस को निकाल के अलग रख दिया फ्रेंड। कढ़ाई को साफ़ करके मैं थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ और ऑयल को हम कढ़ाई में चारों तरफ जो है अच्छे से लगा लेंगे। हमने ऑयल का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करना है, बस थोड़ा सा ऑयल, दो से तीन चम्मच बस बहुत है इसमें। और लोहे की कढ़ाई में बनाइएगा फ्रेंड, बहुत ही टेस्टी चिकन चिल्ली आपका बनके तैयार होगा। देखिए तेल हमारा बिल्कुल गर्म हो चुका है और सारी चीज़ों को हमें ध्यान रखिएगा हाई फ्लेम पे ही पकाना है। प्याज, शिमला मिर्च, हरी मिर्च और लहसुन, अदरक सबको हम एक साथ डालकर इसको हाई फ्लेम पर भूनेंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे। परफेक्ट बनाना है फ्रेंड, तो ये एकदम सही तरीका है। इसी तरीके से आपको चिकन चिल्ली बनाना है। इसको गैस को हम हाई रखेंगे और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। और प्याज, शिमला मिर्च, इसको हमें ज़्यादा नहीं कुक करना है, बस हमें इसे इतना फ्राई करना है कि थर्टी परसेंट ये जो है कुक हो जाए, क्योंकि अगर हम इसको ज़्यादा पका देंगे तो ये दिखने में भी नहीं अच्छा लगेगा और खाने में भी इसका अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो बस हमें इसी तरीके से इसको पका लेना है, गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखते हुए। ये देखिए प्याज और शिमला मिर्च हमारे लगभग नरम पड़ चुके हैं। अब इसमें हमने जो घोल बना के रखा था ना अपना soya sauce, chilli sauce, vinegar का, और अब हम इसको इसमें कढ़ाई में डाल देंगे और इसका कलर धीरे धीरे आप देखिए चेंज होने लग जाएगा। आप इसको लगातार चलाते रहिएगा फ्रेंड्स, वरना जो है ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल अच्छा सा इसका कलर आ गया रेस्टोरेंट स्टाइल से। ये देखिए फ्रेंड परफेक्ट कलर आया है, जैसा चिकन चिली का रेस्टोरेंट और मार्केट में मिलता है आपको वैसा ही कलर इसका आ चुका है। अब हम इसमें हमने जो अपने चिकन को फ्राई करके रखा था हम ऐड कर देंगे इसको और इसके साथ हम इसको एक मिनट तक पकाएंगे बस।
ये देखिए फ्रेंड, ग्रेवी वाला चिकन चिल्ली बन के तैयार है। बहुत ही परफेक्ट तरीके से बना है। अब हम इसमें थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए काली मिर्च पाउडर और नमक हल्का सा एक चौथाई छोटा चम्मच इसमें नमक आप ऐड कर दीजिए, बस ज़्यादा नहीं। और ये देखिए फ्रेंड, अब हम मिक्स कर लेंगे इसको। ये हमारा चिकन चिल्ली कितना लाजवाब दिख रहा है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा। फ्रेंड, इन सबको हम बैलेंस करने के लिए ना सारे टेस्ट को, नमक और मिर्ची को हम इसमें छोटा एक चौथाई छोटा चम्मच हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी को मिक्स कर दीजिए फ्रेंड, रेस्ट करने दीजिए और एक प्लेट में निकालिए। और ये खाने में बहुत ही लजीज होता है फ्रेंड, आप लोग खाइए। और इसमें थोड़ा सा हम इसको डेकोरेट कर देते हैं। ये देखिए फ्रेंड, कटी हुई प्याज, मैंने नॉर्मल प्याज डाली है, आप इसमें हरी वाली प्याज भी डाल सकती हैं। और डालेंगे थोड़ा सा हम धनिया पत्ता। और ये हमारा चिकन चिल्ली बन के तैयार है रेस्टोरेंट जैसा। आप लोग इसे खाइए, इंजॉय कीजिए फ्रेंड्स। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो चिकन चिल्ली को तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड्स, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स। अगर इसमें आपको कोई भी कमी नज़र आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकती हैं।